नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इंस्पाइड माइंड्स पर. क्या आप जानते हैं कि यूनिवर्स हर पल हमसे बात करता है? यह एक सच्चाई है कि यूनिवर्स हमें संकेत और संदेश भेजता रहता है, लेकिन समस्या यह है कि हम उन्हें समझने में असफल रहते हैं. कई बार हम शिकायत करते हैं कि यूनिवर्स हमारी बात नहीं सुनता, लेकिन वास्तव में हम ही उसकी आवाज को पहचानने में नाकाम रहते हैं. यूनिवर्स हमसे कई तरीकों से बात करता है, और अगर हम उसकी भाशा सीख लें तो हमारी जिन्दगी बदल सकती है पहला और सबसे महत्वपूर्ण संकेत है आत्मा का स्तर युनिवर्स हमारी आत्मा के स्तर पर संकेत भेजता है लेकिन इन संकेतों को पकड़ने के लिए हमें अपनी पांच इंद्रियों को शांत करना होगा ऐसा करने के लिए लोग उपवास, मौन वरत और ध्यान की प्रथा करते हैं जब हम अपनी इंद्रियों को विराम देते हैं, तो हमारी छठी इंद्रिय अंतरद्रिष्टी जागरित होती है, और हम यूनिवर्स के संकेतों को पकड़ने लगते हैं। दूसरा संकेत है मानसिक स्तर. यूनिवर्स हमारे मन के स्तर पर भी संकेत भेजता है, लेकिन यहां समस्या यह है कि हमारे मन में लगातार विचारों की धारा बहती रहती है और हम उन संकेतों को भूल जाते हैं. इसलिए हमें अपनी चेतना का स्तर बढ़ाना होगा और अपने मन को शांत करना होगा जब हम अपने विचारों पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो हम उन विशेश विचारों को पहचान सकते हैं जो वास्तव में युनिवर्स से आय हुए संकेत है तीसरा संकेत है शारीरिक्स्तर Universe हमें शारिरिक स्तर पर भी संकेत देता है जब कोई बात सही होती है तो हमारा शरीर शांती और आनंद का अनुभव करता है लेकिन अक्सर हमें इन संकेतों को गलत समझते हैं और उन्हें अलग तरीके से व्याख्या करते हैं इसलिए हमें अपने शरीर की भाषा को समझना होगा और जब वह शांती का संकेत दे तो हम उसे स्विकार करें चौथा, संकेत है बाहरी स्तर Universe हमें बाहरी दुनिया के माध्यम से भी संकेत भेजता है यह समाज, लोग और घटनाओं के रूप में हो सकता है लेकिन यहां भी हमें सजग रहना होगा हमें उन बातों और घटनाओं पर ध्यान देना होगा जो बार-बार दोहराई जाती है क्योंकि यह संकेत हो सकते हैं कि Universe हम से कुछ कहना चाहता है पांचवा संकेत है प्रकृती का स्तर Universe हमें प्रकृती के माध्यम से भी संकेत देता है पशूओं, पक्षियों का व्यवहार, व्रिक्षों की हरियाली और प्राकृतिक घटनाएं यह सभी हमारे लिए संकेत हो सकते हैं लेकिन इन संकेतों को समझने के लिए हमें प्रकृती से जुड़ना होगा और उसकी भाषा को सीखना होगा तो दोस्तों, यह समझना महत्वपूर्ण है कि Universe हमेशा हमारे साथ बात करता है लेकिन समस्या यह है कि हम उसकी आवाज को पहचानने में असमर्थ रहते हैं आपको भी कोई ऐसा संकेत मिलता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं इससे हम आपके अनुभवों को जान सकते हैं तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और कमेंट में आई लव यूनिवर्स जरूर लिखे धन्यवाद